बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम लोग कक्षा तीन की हिंदी पढ़ेंगे रिमझिम। उसमें पाठ ग्यारह है। क्या नाम है? जब मुझको सांप ने काटा। क्या आप लोगों ने सांप को देखा है? कितनी तरह तरह के होते हैं, रंग रंगीन होते हैं, कुछ काले होते हैं, कुछ सफ़ेद होते हैं, कुछ लाल के लाल होते हैं। अगर देखा है तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा। अब हम इस कहानी को पढ़ते हैं, उसके बाद NCERT book के सारे क्वेश्चन आंसर हल करेंगे। चलो तो स्टार्ट करते हैं। जब मुझको सांप ने काटा, देखते हैं किसको काटा है, एक कहानी पढ़ने के बाद ही पता चलेगा। एक दिन मैंने अपने आहते में एक छोटा सा सांप रेंगते हुए देखा। आहते बोलते हैं आंगन को। वह धीरे धीरे रेंग रहा था, मुझको देखते हुए भागा और वहीं पर पड़े हुए नारियल के खोल में घुसकर छिप गया। नारियल का खोल, जो नारियल के नारियल होता है ना, तो उसका ऊपर का जो छिक ढक्कन बोले छिक्कल होता है, उसके अंदर वो घुस गया। मैंने पत्थर का एक टुकड़ा उठाया, उससे नारियल के खोल का मुंह बंद कर दिया। उसे लेकर मैं नानी के पास दौड़ गया। किसके पास दौड़ा? नानी के पास। ये लोग आप पिक्चर में देख सकते हैं, ये नारियल का ही खोल बता रहा है। जो नारियल में पानी पीते हैं ना, तो हम लोग पानी तो पी लेते हैं, उसके बाद जो बचता है उसे बोलते हैं नारियल का खोल। देखिए इस तरह से इसने पत्थर से ये बंद कर दिया है और ये अपनी नानी के पास लेके गया है, कह रहा है इसमें सांप है। अब देखते हैं क्या निकलता है। मैंने कहा, नानी देखो मैंने सांप पकड़ा है। नानी चीख उठी, सांप! वह इतना घबरा गई कि जोर जोर से चीखने पुकारने लगी। नाना ने सुना तो अंदर दौड़े आए। जब उन्हें पता चला कि नारियल के खोल के अंदर सांप है तो उन्होंने मेरे हाथ से छी उसे छीन कर दूर फेंक दिया। क्यों फेंक दिया? क्योंकि सांप जहरीले होते हैं, खतरनाक होते हैं, अगर काट लेते हैं तो क्या होता है, जान भी चली जाती है। इसलिए सांपों को खतरनाक माना जाता है। नन्ना सांप बाहर निकल आया और रेंगता हुआ पास की झाड़ी में गायब हो गया। सांप कहाँ चले जाते हैं? झाड़ियों में ज़्यादातर रहते हैं और वो रेंगते हैं। उनके पैर नहीं होते सांप के, वो क्या करते हैं, रेंगते हैं। नाना ने मुझे कहा, खबरदार फिर कभी सांप के पास मत जाना, सांप बहुत खतरनाक होता है। कैसा होता है? खतरनाक होता है। उसी दिन शाम को मैं एक बर को पकड़ने की कोशिश कर रहा था। बर क्या होता है? बर होता है, बर बोलते हैं ततैया, जो पीली और काली नहीं होती है ना, उनको हम बोलते हैं बर। मधुमक्खी भी बोल, मधुमक्खी जैसे बोलते हैं, ततैया बोलते हैं, उसको बर भी बोलते हैं।
भर रही है।
अब क्या किया उसने? बर को पकड़ रहा है। अब बताइए, बर को पकड़ेगा तो बर तो काटेगी ना, ततैया तो काटेगी, ततैया क्यों उसे छोड़ेगी? तो उसने क्या किया कि उसने काट खाया, बर ने उसको काट खाया, बड़ी जोर से दर्द उठा। ततैया काटने पे अगर आप लोगों को मधुमक्खी या ततैया ने काटा है तो देखना बहुत तेज दर्द होता है। मुझे दर्द से कराहते देख नानी ने सोचा कि मुझे सांप ने काट लिया। क्यों? क्योंकि नानी को लग रहा है इसे फिर ने फिर से इससे सांप पकड़ा होगा तो सांप ने इसको काट लिया। मैंने दौड़कर नानी को उंगली दिखाई, उन्होंने जल्दी से नाना को पुकारा। किसको पुकारा? नाना को। नाना तुरंत दौड़े आए और मेरी उंगली को देखा जहां बर्र ने काटा था। किसने काटा था? बर्र ने। वहां नीला निशान पड़ गया था, क्योंकि बर्रिया के बर्र के ततैया मधुमक्खी इन सब के काटने से भी नीला निशान पड़ जाता है। वह चट मुझे गोद में उठाकर बाहर भागे। चट मीन्स होता है बिना देरी करे, तुरंत से बाहर उठाकर भागे। कहाँ भागे होंगे देखते हैं। हॉस्पिटल गए, अस्पताल गए या फिर किसी वैद्य जी के पास गए। चलो देखते हैं। बाग और धान के खेतों को पार करके भागते भागते अपने घर से दूर एक छोटी सी झोपड़ी के सामने जाकर रुके। कहाँ पे? बाग और धान के खेतों को। धान का खेत होता है जिसमें से चावल निकलते हैं ना, चावल आप लोग खाते हैं, उसको बोलते हैं धान के खेत। धान के खेत को पार करके भागते भागते अपने घर से दूर एक छोटी सी झोपड़ी के सामने रुके। वहां पहुंचते ही उन्होंने आवाज़ लगाई। किसको आवाज़ लगाई? ये देखिए आप लोगों को दिख रहा है, ये बैठे हैं। एक बूढ़ा आदमी बाहर आदमी बाहर निकला। कैसा निकला? बूढ़ा आदमी। वह सांप के काटने का मंत्र जानता था। सांप के जो पहले, आजकल क्या है, दवाइयों से डॉक्टर जाते हैं, इंजेक्शन लगाते हैं, ड्रिप चढ़ाते हैं, दवाई देते हैं, लेकिन पहले क्या होता था, मंत्र बोलने से ही सांप का जहर उतर जाता था। नाना ने उनसे कहा, इस बच्चे को सांप ने काट लिया है, इसकी झाड़ फूंक कर दो। झाड़ फूंक कर देखिए करने लगे। बूढ़ा मुझे झोपड़ी में ले गया। उसने मेरी उंगली देखी और बोला, चुपचाप बैठो, हिलना डुलना मत। फिर पीतल के बर्तन में पानी लाया, मेरे सामने बैठकर मंत्र पढ़ने लगा, जबकि उसे सांप ने काटा ही नहीं था, तो मंत्र कैसे असर करेगा। देखिए पीतल का बर्तन आप लोग ये देख सकते हैं रखा है, और झाड़ फूक करके मंत्र पढ़ रहा है कुछ। अब देखते हैं क्या होता है। मैं चाहता तो बहुत था कि उसे बूढ़े को बता दूं कि मुझे सांप ने नहीं बर्र ने काटा है, पर मेरे नाना मुझे कस कर पकड़े रहे, मुझे बोलने ही नहीं दिया। जैसे ही मैं कुछ कहने को मुंह खोलता हुआ डांट कर कहते चुप। डर के मारे मैं चुप हो जाता। हमारे पीछे पीछे हमारी नानी भी कई लोगों के साथ वहां पहुंची। सब लोग उदास खड़े देखते रहे।
वाह, देखो कितना मजेदार है। चोट अगर आपको गिर जाओ और इस हाथ में लगी हो, दूसरे हाथ में मम्मी आपकी दवाई लगा दे तो हंसी तो आएगी ना। तो ऐसे ही हो रहा है, ऐसे कांटा बरने हैं और झाड़ फूक किसकी हो रही है, सांप के काटने की। तब तक मेरी उंगली का दर्द जा चुका था, फिर भी मुझे वहाँ ज़बरदस्ती बिठाकर झाड़ फूक करवानी पड़ रही थी। कुछ मिनट बाद बूढ़ा आदमी उठा, उसने उसी बर्तन के पानी से मेरी उंगली धोई और मुझे पिलाया भी। उसने मुझे बोलने से मना कर दिया ताकि दवा का पूरा असर हो। फिर वह नाना से बोला, अब बच्चा खतरे से बाहर है, अच्छा हुआ आप समय रहते मेरे पास ले आए, बड़े जहरीले सांप ने काटा था। <laughs> बताइए, जहरीला सांप भी था। सब लोगों ने बूढ़े को उसके अद्भुत इलाज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दिया। घर लौटने के बाद नाना ने उसके लिए बहुत सी चीज़ें भेंट में भेजी। भेंट क्या होता है, जैसे डॉक्टर को आजकल अस्पताल में अपन लोग जाते पैसे देते ना, तो पहले पैसे नहीं, भी चीज़ें जो घर में होती थी, जैसे जिनके पास धान का खेत है तो जो चावल होंगे बहुत सारे इनके पास, तो वो भेज देंगे। अगर किसी के पास गन्ने की खेती है तो गन्ने से क्या बनता है, गुड़, वो भेज देंगे। इस तरह से ये भेंटें भेजी जाती थी जो भी उनके पास होता था। तो ये कहानी हमारी कंप्लीट हो गई। ये किसने लिखी, इसके कवि कौन है, शंकर जी। कौन इसके कवि, जो भी आप राय कवि होते हैं उनको आप पढ़ा कीजिए और थोड़ा सा माइंड में रखने की कोशिश कीजिए। अब है हमारे NCERT के क्वेश्चन आंसर, चलो ये देखते हैं। कहानी की बात, नाना मुझे झाड़ फूक वाले आदमी के पास क्यों ले गए? क्योंकि उन्हें लगा कि सांप ने काटा है बालक को। मैं बूढ़े आदमी को क्या बताना चाहता था कि मुझे सांप ने नहीं काटा, बर ने काटा। मैं आपको ये अभी पूरे लिखवा देती हूँ। जब सांप नारियल के खोल में घुस गया तो मैंने क्या किया, मैंने ऐसा क्यों किया होगा बताइए। जब भी सांप किसी बोतल में या किसी वैसी बाहर निकलने में उसमें रास्ता ना हो, उसमें घुस जाए और उसमें ढक्कन लगा दिया जाए तो सांप को इस तरह से हम पकड़ सकते हैं। इसी तरह से इस बच्चे ने भी दिमाग लगाया। क्या बूढ़े आदमी ने सचमुच मेरा इलाज कर दिया था? तुम ऐसा क्यों सोचते हो, बताओ क्या इलाज किया था? मुझे असल में सांप ने नहीं काटा था। फिर मैंने अपनी कहानी का नाम जब मुझको सांप ने काटा क्यों रखा? तुम इससे भी अच्छा कोई नाम सोचकर बताओ। बताओ आपके माइंड में भी कोई इस कहानी का नया नाम बता रहा हो तो बता सकते हो। चलिए पहले हम इस प्रश्नों के उत्तर लिख लेते हैं, उसके बाद आगे प्रश्नों के उत्तर देखेंगे। पहला प्रश्न था, इसका आ, उत्तर आप लोग लिखेंगे, नाना ने देखा कि मेरी उंगली पर नीला निशान पड़ गया, उन्होंने समझा सांप ने काट लिया, इसलिए सांप के कांटे का झाड़ फूक से इलाज करवाने वाले आदमी के पास ले गए। नाना मुझे झाड़ फूक वाले आदमी के पास क्यों ले गए थे, क्या लिखोगे? यही तो लिखोगे। दूसरा प्रश्न है हमारा, मैं बूढ़े आदमी को क्या बताना चाहता था? मैं बूढ़े आदमी को बताना चाहता कि मुझे सांप ने नहीं बल्कि बर्र ने काटा है। तीसरा प्रश्न, जब सांप नारियल के खोल में घुस गया तो मैंने उसे क्या किया, मैंने ऐसा क्यों किया? जब सांप नारियल के खोल में घुस गया तो मैंने एक पत्थर के टुकड़े से खोल का मुंह बंद कर दिया। मैंने ऐसे अनजाने में किया होगा। क्या किया होगा? जानबूझ के थोड़ी ना, इतना छोटा बच्चा थोड़ी ना जानता है कि इसमें से सांप नहीं निकल पाएगा तो हम इसको बंद कर दें। उसने ऐसा अनजाने में ही किया, पर उसने किया बिल्कुल सही काम। क्या बूढ़े आदमी ने सचमुच मेरा इलाज कर दिया? तुम ऐसा क्यों सोचते हो? बूढ़े आदमी ने सचमुच इलाज नहीं किया था। हम ऐसा इसलिए सोचते हैं कि तुम्हें सांप ने तो काटा ही नहीं था, तो ठीक कैसे हो गए? हाँ। पांचवा प्रश्न है, मुझे असल में सांप ने नहीं काटा था, फिर मैंने कहानी का नाम मुझको सांप ने काटा क्यों रखा? तुम इससे भी अच्छा कोई नाम सोचकर बताओ। मैंने कहानी का नाम इसलिए रखा क्योंकि नाना नानी झाड़ फूक वाले ने यही समझा कि मुझे सांप ने काटा है। कहानी का शीर्षक झाड़ फूक या नाना की नासमझी, ये दो, या फिर आपके माइंड में भी कुछ और आ रहा हो तो आप वो भी कर लिख सकते हैं। अब है ये उइमा। उइमा कब बोलते हैं? जब आपके लग जाती चोट या कोई काट लेता है तो आप बोलते हैं उइमा। तो ये प्रश्न है। कहानी में लड़के को बर काट लेता है, बर का क्या होता है? डंक। जब जहाँ भी आप कभी भी बर ने, ततैया ने, मधुमक्खी किसी ने काटा हो ना, तो आप क्या देखना उसमें वहाँ पे डंक दे देते हैं, हल्का सा बिल्कुल पतला सा, सुई से बिल्कुल पतला होता है, उस जगह चुभा रहता है, वो आप लोग निकाल देते हैं तो दर्द वहाँ से बंद हो जाता है। कुछ और कीड़े जंतुओं का नाम लिखो जो डंक मारते हैं। तो कौन मारता है? मधुमक्खी मारती है, बिच्छू मारते हैं और ततैया मारते हैं। हाँ? तो ततैया मधुमक्खी की प्रजाति एक होती है बर, जिसे हम लोग बर। चलिए तुम्हारी बात, मैं बूढ़ों को कुछ बताना चाहता था पर बता ना सका, क्या तुम्हारे साथ भी कुछ ऐसा हुआ है? अगर आपके माइंड में कुछ ऐसी घटना हो जैसे कि आपके मम्मी पापा को आप कुछ बताना चाहते हो फिर भी कहते चुप रहो, बोलना नहीं, तो उस तरह से अगर आप अपनी बात बताना चाहते हैं, लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। मैंने तो लिखा है इसमें, हाँ मेरे साथ भी कुछ ऐसा हुआ है, जब मैं मम्मी को ये बात बताना चाहता था कि मुझे किसी ने नहीं मारा बल्कि यह चोट मुझे गिरने से लगी है, लेकिन बता नहीं सका। क्यों? फिर भी वो गुस्सा करने लगी कि उसने तुम्हें मारा होगा। तो इस तरह से मैंने लिखा है। चलिए आगे प्रश्न है, क्या तुमने कभी सांप देखा है? तुमने सांप कहाँ देखा है? उसे देखकर तुम्हें कैसा लगा?
भाई कैसा लगा होगा, डर ही लगता है। मैंने सांप चिड़ियाघर में देखा है, उसे देखकर मुझे डर लगा। अगर आपने अपने घरों के आसपास देखा है तो आप यहाँ पे लिखेंगे, मैंने सांप अपने घर के आसपास देखा है, मुझे देखकर उसे डर लगा। अगला प्रश्न है हमारा, अपने घर पर पूछो कि अगर किसी को सांप काट ले तो क्या करेंगे। चलो भाई पत पूछो जरा। अपने घर पर पूछने पता चलेगा कि यदि सांप काट ले तो तुरंत अस्पताल में ले जाएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न, अस्पताल में ले जाएंगे, वहां जहर उतारने का प्रयास किया जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट दूसरा प्रश्न है हमारा, अब क्या करेंगे, तुम क्या करोगी अगर तुम्हें या तुम्हारे आसपास किसी को बर काट ले, तो बताइए आप लोग क्या करेंगे। साफ लोहे की चीज से उसे स्थान को रगड़ दें, यदि नौसादार हो तो वहां लेंगे। देखिए जब भी आपको बर, ततैया, मधुमक्खी, तो जो लोहे का होता है ना, बहुत से लोग लोहे की छल्ला टाइप का उंगली में पहने रहते हैं, गले में पहने, तो उससे उस जगह पे थोड़ा सा उस जगह पे लोहे को रगड़िए तो वहाँ पे तुरंत दर्द बंद हो जाता है और सूजन भी नहीं आती और ठीक हो जाता है। किसी को चोट लग जाए तो आप क्या करेंगे, उसे प्राथमिक सहायता देंगे, पट्टी बांधेंगे, फिर अस्पताल ले जाएंगे। ऐसा नहीं है खून बह रहा है तो बहने दो, रो रहा है बच्चा तो रोने दो, नहीं, आपको सबसे पहले क्या करना है, उसको डिटॉल से साफ करना है, कॉटन से। उसके बाद अगर आपके पास कोई भी एंटीसेप्टिक क्रीम हो उसे लगाना है, पट्टी बांधना है, उसके बाद उसे अस्पताल ले जाना है। किसी की आंख किसी की आंख में कुछ पड़ जाए तो क्या करेंगे, उसकी आंख की ऊपरी और निचली पलकें को हल्के से पकड़कर हिला देंगे और स्वच्छ पानी से, साफ पानी से उसे धुलवाएंगे। किसी की नाक से खून बहने पर क्या करेंगे, उसे पीठ के बल लिटाकर सिर नीचे झुका देंगे, सिर पर ठंडा पानी डालेंगे। ये चीज़ें आप लोग याद रखना, आगे बहुत काम आएंगी। ओके, जो मैं आप लोगों को लिखवा रही हूँ। अब है हमारा जरा सोचो तो, नारियल ने के खोल जैसी कौन सी चीज़ें सांप छिप सकता है। तो देखिए कौन सी होती है, टूटी हुई हंडिया में, हंडिया होती है जैसे आपके अपने घरों में पूछना क्या हो क्या होता है, हंडिया एक टाइप की मटका जो टूटे जाते पुराने घर, पहले के घरों में क्या होता था, मिट्टी के बर्तन इस्तेमाल होते थे, तो उसमें ना कुछ चीज मटके टूट जाते तो साइड से रख देते, तो उसमें भी सांप छिप के बैठ सकते हैं, घास फूस में बैठते हैं, टूटे फूटे बर्तनों में बैठते हैं और टूटे फूटे खिलौनों में, या फिर कोई जो प्लास्टिक का डिब्बा खाली रखा हो जिसका ढक्कन खुला हो उसमें भी जाके छिप में बैठ जाते हैं। वह खोल आहते में कैसे पहुंचा होगा, नारियल का इस्तेमाल करने के बाद खोल को किसी ने आयते में फेंक दिया होगा, पानी उसका पीने के बाद। चलिए अब है नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, उन शब्दों शब्द पर संबंधित घर पर घेरा लगाएं। चलो भाई, ऐसे इसमें कुछ शब्द हैं जो आपके घर के संबंध, जैसे आंगन कहाँ है, सड़क पे तो नहीं होता ना, घर में ही होता है। तो जैसे आंगन है तो इस तरह से उस पर गोला लगाना है। बरामदा घर में होता है। जीना सीढ़ियों को बोलते हैं, वो भी घर में होता है। आहता भी घर में होता है। अटारी भी होती, अटारी छत के ऊपर जो छोटा सा कमरा बनाया जाता है उसे बोलते हैं। आला मुझे नहीं पता किस भाषा में आला को क्या बोलते हैं, अगर आप लोगों को पता हो तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सीढ़ी, छत, सड़क, सड़क घर से संबंधित नहीं होती, सड़क घर में नहीं होती है। रसोई, छज्जा, छज्जा जो बाहर निकला होता है छत के अलावा जो अलग से थोड़ा सा निकला होता है छज्जा बोलते हैं। दलान नहीं पता मुझे। अस्तबल बोलते हैं जहाँ घोड़ा रहता है तो वो घर घोड़े को रखा जाता है। अस्तबल घर में नहीं आता, इस पर नहीं टिक लगाएंगे। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट। नहर, नहर बोलते हैं जहाँ पे पानी बहता है, नहर ये भी घर में नहीं होती। पुलिया, जो छोटा सा पुल हो पुल होता है उससे छोटा होता है उससे पुलिया बोलते हैं। जौहर नहीं पता। ढांग डांग घर जहाँ जो पोस्ट घर हो पोस्टमैन होता है जहाँ पर लेटर ले जाए जाते हैं तो उसको डांग घर बोलते हैं। और टाड़, टाड़ ये घर से संबंधित होता है, जो बड़ी बड़ी शिल्पें पड़ी होती हैं उन पे मम्मियाँ क्या करती हैं, सामान इकट्ठा कर करके रख देती हैं, उसे बोलते हैं हिंदी में टाड़। कमरा, मुंडेर, मुंडेर घर से संबंधित है या नहीं, शायद है, लेकिन किस भाषा में बोलते हैं किसको क्या, ये मुझे नहीं पता। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। क्या समझें, चलो भाई समझते हैं क्या समझें। नीचे लिखे वाक्यों का मतलब बताओ। सांप पास की झाड़ी में गायब हो गया, क्या मतलब हो सकता है? सांप पास की झाड़ी में छिप गया, गायब अपने आप थोड़ी ना हो जाए, कोई जादू थोड़ी ना, जा, जादूगर नहीं था ना जादू जानता था, मतलब छिप गया। वह चट मुझे गोद में उठाकर भागे, वह जल्दी से मुझे गोद में उठाकर भागे। चट का मतलब होता है जल्दी। जब अब बच्चा खतरे से बाहर है, अब बच्चा सुरक्षित है, उसकी जान को कोई खतरा नहीं है। नाना ने उसके लिए बहुत सी चीज़ें भेंट में भेजी, नाना ने उसके इलाज के बदले बहुत सी चीज़ें उपहार में भेजी। देखिए आपको कुछ निशान है, ये है पूर्ण विराम, जो पहला है ये है पूर्ण विराम, ये प्रश्नवाचक चिन्ह।
ये है आपका विस्मयबोधक चिन्ह। ये है पूर्ण विराम। जब हम पूरी बात अपनी कह देते हैं उसके बाद लगाते हैं ये पूर्ण विराम। ये होता है जब कभी एकदम से आश्चर्यचकित जैसे चिल्लाता है ना कोई, चीखता है, तब हम लगाते हैं ये विस्मयबोधक चिन्ह। प्रश्नवाचक ये वाला होता है जो थर्ड नंबर पे है, ये लगाते हैं जब हम कभी किसी से प्रश्न पूछते हैं। चलिए पहले है नानी चीख उठी सांप, तो चीख उठी ना, चिल्लाई ना आशय से, तो इसलिए लगाया यहाँ पे विस्मयबोधक चिन्ह। चुपचाप बैठो, हिलना ढुलना मत, ये पूरी लाइन हो गई, पूरा वाक्य हो गया, तो हमने लगाया पूर्ण विराम। सांप धीरे धीरे रेंग रहा था, ये इसमें भी पूर्ण विराम आएगा। तुम्हें यह कहानी कैसी लगी, कैसी शब्द जो है प्रश्नवाचक शब्द है, इसलिए हम इसके अंदर लगाएंगे प्रश्नवाचक चिन्ह। क्या तुम बाजार चलोगे, क्या, ये जो क्या शब्द है वो क्या है, प्रश्नवाचक शब्द, इसलिए प्रश्नवाचक चिन्ह लगाएंगे। आहा तुम कितनी मीठी हो, आहा, हुर्रे, हाय, काश, ये शब्द होते हैं विस्मय आदि, इनके बाद ये लगाया जाता है। और जैसे कब, कैसे, क्या, किसने, क्यों, ये शब्द होते हैं प्रश्नवाचक, इनके बाद हमेशा लगाया जाता है प्रश्नवाचक चिन्ह। चलिए अब है क्या कहोगे, चलो देखते हैं क्या कहोगे। तुम लड़के को क्या कहोगे, कारण देकर बताओ। निडर, नादान, होशियार, शरारती, डरपोक, शर्मीला। मतलब लड़के को आप क्या बोलना चाहोगे, निडर बोलोगे, नादान बोलोगे, होशियार बोलोगे, शरारती बोलोगे, डरपोक बोलोगे या शर्मीला बोलोगे। चलो देखते हैं। मैं उसे नादान बोलूँगी, आप बताइए आप क्या बोलेंगे। निडर नहीं था, होशियार भी नहीं, शरारती भी नहीं, डरपोक भी नहीं, शर्मीला भी नहीं, वो नादान था जो नारियल की खोल में ढक्कन बंद करके। अब हम चलते हैं भूल भुलैया को। ये जो बच्चा है भूल भुलैया, उसको रास्ता बताना है नानी के पास आने के लिए। चलो पहले ये वाली रास्ता से चलते हैं, अगर मिल गया तो ठीक है, नहीं तो दूसरी वाली, ये देखो यहाँ बंद है, चलो कोई बात नहीं, दूसरी रास्ता से चलते हैं। इधर से घूम के आएंगे, ये यहाँ बंद है, चलो दूसरी से चलते हैं। अब हम यहाँ से जाएंगे। अरे वाह पहुंच गया। चलो अब हमारा चैप्टर फिनिश हो, अरे अभी फिनिश नहीं है, अभी तो है क्या तुम जानते हो। चलो ये भी पढ़ लेते हैं। सांप अपना भोजन चबाते नहीं है, वे भोजन साबुत निकलते हैं। मतलब उनके दांत आगे के होते हैं, लेकिन जो पीछे के दांत होते हैं वो नहीं होते, उनके दांत सिर्फ चार ही होते हैं, ऊपर और नीचे के।
तो वो चबाते नहीं है, सीधा निगल जाते हैं। सांप कभी बढ़ना बंद नहीं होते, मतलब ऐसा नहीं है कि वो अब बड़े हो गए, इतने साल के हो गए, अब उनकी लंबाई नहीं बढ़ेगी, उनकी लंबाई जीवन पर्यंत तक बढ़ती रहती है। सांप नाक से नाक से नहीं सूंघते, सूंघने के लिए जीभ का इस्तेमाल करते हैं। तभी आप लोगों ने पिक्चरों में देखा होगा सांप दिखाई देते हैं, बार बार जीभ निकालते रहते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें जीभ से सूंघना पड़ता है। सांप के कान नहीं होते, इसलिए सांप बीन की धुन सुनकर नहीं नाच सकता। वास्तव में वह बीन बजाने वाले सपेरे से डरकर फन फैला लेता है और लोग समझते हैं कि वो झूम रहा है। सांप दूध नहीं पीते, कुछ सपेरे सांप को जबरदस्ती दूध पिलाते हैं और इससे सांप मर भी सकते हैं। भारत में लगभग पला सॉरी पचास तरह के सांप जहरीले होते हैं, लेकिन चार तरह के सांपों के जहर आदमी को क्या होता है, खतरा होता है, बाकी के जहर आराम से निकल जाता है। ये देखिए सांप की पिक्चर कितना डेंजर लग रहा है। अब है बच्चों का पत्र, आप लोग ये पढ़िए और आपको कैसे पत्र लिखना है, इस तरह से लिखना है। पहले अपना ये एड्रेस यहाँ पे, फिर जिसको लिख रहे हो उस तरह से प्यारी मौसी, फिर जो भी बात आपको लिखनी है वो बात आप इसमें इसको पढ़िए, रीड करिए। फिर आप, आप उसके क्या लगते हैं, जैसे आपकी बेटी या आपका बेटा, अपना नाम लिखिए। नेक्स्ट दूसरा पत्र एक और दिखाया गया है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पहले पता लिखा है, फिर आदरणीय बुआ जी। अगर आप अपने से बड़े लिखेंगे तो लिखेंगे आदरणीय बुआ जी, फूफा जी, मौसा जी, फिर नमस्ते करेंगे। इस तरह से यहाँ पे अपने पत्र को लिखेंगे। पहले क्या मोबाइल फ़ोन नहीं चलता था तो हम लोग पत्र से ही बातचीत करते थे। अब हमारा चैप्टर फिनिश होता है, हम मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.